जय श्री कृष्णा, राधे राधे। हमारे चैनल Om Gyan Sagar में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। आज हम आप सभी के लिए लेकर आए हैं 2022 में लगने वाला चंद्र ग्रहण कब लगेगा। मैं हूं रीना शर्मा, आज आप सभी के लिए लेकर आई हूं 2022 में लगने वाले चंद्र ग्रहण के बारे में जानकारी बताऊंगी। चंद्र ग्रहण 8 नवंबर को लगने जा रहा है, इसका प्रभाव भारत पर भी पड़ेगा। तो आइए जानते हैं चंद्र ग्रहण की तारीख, समय और सूतक काल और क्या करना चाहिए क्या नहीं, और गर्भवती महिलाओं को क्या ध्यान रखना चाहिए, सभी जानकारी आज आपको इस वीडियो में बताऊंगी। और हाँ, अगर आप लोग नए हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल Om Gyansagar को सब्सक्राइब जरूर करें, वीडियो को लाइक और सभी परिवार दोस्तों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। बेल आइकन को ज़रूर दबाएं ताकि सबसे पहले वीडियो आप सभी के पास पहुंचे और आप सभी सुन सके, जान सके और सभी परिवार दोस्तों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर सके। तो चलिए ज़्यादा वक्त न लेते हुए वीडियो शुरू करते हैं। आइए जानते हैं, चंद्र ग्रहण को बहुत ही महत्वपूर्ण खगोलीय घटना माना जाता है। साल के आखिरी सूर्य ग्रहण के बाद अब साल का आखिरी चंद्र ग्रहण लगने जा रहा है। ये सूर्य ग्रहण दिवाली के अगले दिन लगा था, जबकि यह चंद्र ग्रहण देव दिवाली के दिन लगने जा रहा है। इस साल का आखिरी चंद्र ग्रहण 8 नवंबर 2022 दिन मंगलवार को लगेगा। इस दिन कार्तिक मास की पूर्णिमा तिथि भी है। कार्तिक मास के शुक्ल पक्ष की पूर्णिमा तिथि को देव दीपावली का त्यौहार मनाया जाता है। देव दीपावली के दिन चंद्र ग्रहण लगने से इसका महत्व और अधिक बढ़ जाता है। तो आइए जानते हैं चंद्र ग्रहण की तिथि का समय और सूतक काल और क्या करना चाहिए और क्या नहीं।
चंद्र ग्रहण भारतीय समय अनुसार 8 नवंबर को शाम करीब पाँच बजकर बत्तीस मिनट से शुरू होगा और शाम सात बजकर सत्ताईस मिनट तक रहेगा।
चंद्र ग्रहण कब लगता है, आइए जानते हैं। जब सूर्य, चंद्रमा और पृथ्वी एक सीध में होते हैं तथा सूर्य और चंद्रमा के बीच में पृथ्वी आ जाती है तो चंद्र ग्रहण होता है। ज्योतिष शास्त्र के मुताबिक चंद्र ग्रहण का समय सूतक काल का ग्रहण शुरू होने से करीब 9 घंटे 12 घंटे पहले शुरू हो जाता है। चंद्र ग्रहण भारत में दिखाई देगा, इसलिए चंद्र ग्रहण का सूतक काल भी मान्य होगा। इसलिए सूतक काल से जुड़े सभी नियमों का पालन किया जाना चाहिए। ज्योतिष शास्त्र के अनुसार चंद्र ग्रहण के शुरू होने से 9 घंटे पहले सूतक काल लग जाता है। 8 नवंबर को चंद्र ग्रहण के दौरान 8 नवंबर को दुनिया भर के कई देशों में चंद्र ग्रहण लगने जा रहा है। और सबसे खास बात यह है कि यह एक पूर्ण चंद्र ग्रहण है। पूर्ण ग्रहण भारत के पूर्वी भागों में दिखाई देगा, जबकि कई हिस्सों में आंशिक ग्रहण नजर आएगा। धार्मिक मान्यताओं के अनुसार चंद्र ग्रहण के दौरान राहु और केतु का प्रकोप पृथ्वी पर अधिक प्रभावी होता है। ऐसे में राहु केतु के प्रभाव से बचने के लिए कुछ उपाय किए जाते हैं जो प्रभावी होते हैं। तो आइए जानते हैं चंद्र ग्रहण 2022 पर राहु केतु के प्रभाव से बचने का उपाय क्या करना चाहिए।
चंद्र ग्रहण के दौरान राहु केतु के प्रभाव अधिक प्रभावशाली हो जाता है। ऐसे में उनके दुष्प्रभाव से बचने के लिए बेहद लाभदायक रहते हैं ये उपाय। गुरु मंत्र का जाप। चंद्र ग्रहण के दौरान बुरे प्रभावों से बचाव के लिए गुरु मंत्र का जाप करना फायदेमंद होता है। करें मृत्यु महामंत्र का जाप। चंद्र ग्रहण के दौरान लोगों को महामृत्युंजय का मंत्र का जाप करना चाहिए। माना जाता है कि इस दौरान राहु और केतु के प्रभाव से बचने के लिए महामृत्युंजय मंत्र का जाप बेहद लाभकारी साबित होता है। राहु केतु के प्रभाव से बचने के लिए मंत्र शास्त्रों के अनुसार राहु केतु की बुरी दृष्टि पड़ने पर व्यक्ति के जीवन में अस्थिरता आ जाती है। इसके लिए ग्रहण के दौरान राहु और केतु के प्रभाव से बचने के लिए जाप मंत्र अवश्य करना चाहिए। तुलसी के पत्ते का सेवन धर्म ग्रंथों में के अनुसार चंद्र ग्रहण के दौरान तुलसी के पत्ता का सेवन करना चाहिए। तुलसी का पत्ता मुख में डाल ले, यह फायदेमंद रहता है। बगलामुखी मंत्र धार्मिक ग्रंथों के मुताबिक इस मंत्र का जाप करने से व्यक्ति पर पड़ने वाली नकारात्मक शक्तियों का नाश होता है तथा शत्रुओं से मुक्ति मिलती है। कार्तिक पूर्णिमा को देव दीपावली मनाई जाती है। माना जाता है कि इस दिन देवी और देवता दिवाली मनाने धरती पर आते हैं। इस बार देव दिवाली के दिन साल का आखिरी चंद्र ग्रहण भी लगने जा रहा है। देव दीपावली 7 नवंबर 2022 दिन सोमवार को मनाई जाएगी। चार महीने के बाद भगवान श्री हरि 4 नवंबर को निंद्रा से जागकर पुनः पृथ्वी पर आएंगे और 7 नवंबर को देव दिवाली मनाई जाएगी। इस साल कार्तिक मास की पूर्णिमा तिथि 7 नवंबर 2022 को सायकाल चार बजकर पंद्रह मिनट से शुरू होकर 8 नवंबर 2022 को शाम चार बजकर इकतीस मिनट तक है। देव दीपावली के दिन देवी देवताओं के लिए किए जाने वाले विशेष दीपदान एवं पूजा का शुभ मुहूर्त सायकाल पाँच बजकर चौदह मिनट से लेकर सात बजकर उनतालीस मिनट तक रहेगा।
कार्तिक पूर्णिमा का व्रत भी सात नवंबर को किया जाएगा।
आइए जानते हैं गर्भवती महिलाओं को क्या सावधानी बरतना चाहिए। चंद्र ग्रहण 2022 में लगने वाला है। गर्भवती महिलाओं के लिए हानिकारक हो सकता है। धार्मिक मान्यताओं के अनुसार गर्भ में पल रहे बच्चों को बुरे प्रभाव से बचाने के लिए गर्भवती महिलाओं को कई बातों का ध्यान रखना चाहिए।
गर्भवती महिलाओं को घर से बाहर नहीं निकलना चाहिए, ना ही नुकीली चीज़ों का प्रयोग करना चाहिए, जैसे कैंची, सुई, धागा, चाकू, ऐसी चीज़ों का इस्तेमाल नहीं करना चाहिए।
चंद्र ग्रहण के समय गर्भवती महिलाओं को सोने से बचना चाहिए। इसके बजाय देवी देवताओं का मनन करते हुए मन से जाप करना चाहिए। मंत्रों का ओम नमः शिवाय, गायत्री मंत्र आदि का जाप कर सकती है। ऐसा करने से आपके आसपास सकारात्मक ऊर्जा अधिक रहेगी और अच्छा महसूस होगा और लाभ भी मिलेगा। आइए जानते हैं सूतक काल और ग्रहण में किन बातों का ध्यान रखना चाहिए। सूतक काल के दौरान खाना नहीं खाना चाहिए और न ही बनाना चाहिए। बीमार व्यक्ति, गर्भवती महिलाएं खाना खा सकती हैं। सूतक काल में घर के मंदिर में भी पाठ पूजा नहीं किया जाता है। इस दौरान मंदिर में पर्दा लगाकर रखते हैं। साथ ही इस दौरान गर्भवती महिलाओं को विशेष ख्याल रखना चाहिए। जो खाना बचा हुआ है उसमें तुलसी का पत्ता तोड़कर डाल दे या डाब डाल कर रख सकती है। आप चंद्र ग्रहण पर पाठ पूजा नहीं कर सकते हैं। आप मानसिक जाप पूजा पाठ कर सकते हैं, भगवान का स्मरण कर सकते हैं और दान कर सकते हैं। वस्तुओं का, अन्न का, अनाज का, कपड़े का दान करना बहुत ही शुभ माना जाता है। यह थी जानकारी चंद्र ग्रहण कब शुरू होगा और कब खत्म होगा, सूतक काल कब से शुरू होगा, चंद्र ग्रहण में क्या करना चाहिए क्या नहीं, गर्भवती महिलाओं को किन बातों का ध्यान रखना चाहिए और देव दीपावली कब मनाई जाएगी, और भी ऐसी जानकारियाँ बताई है आप सभी को इस वीडियो में। आशा करते हैं कि आप सभी को हमारी जानकारी ज़रूर पसंद आएगी। और हाँ, हमारे चैनल Om Gyan Sagar को सब्सक्राइब करना ना भूले। प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर करें, वीडियो को लाइक और सभी परिवार दोस्तों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। तो मिलते हैं ऐसी एक और नई जानकारी के साथ। जब तक आप लोग सभी स्वस्थ रहे, मस्त रहे, खुश रहे, तरक्की करे, उन्नति करे, हमेशा मुस्कुराते रहे। भगवान आप सबकी हर मनोकामना पूरी करे। जय श्री कृष्णा, राधे राधे, धन्यवाद।
हेलो दोस्तों, जय श्री कृष्णा, राधे राधे। हमारे चैनल Om Gyan Sagar को आप सब्सक्राइब और लाइक कीजिए। और अभी हम आपको देंगे चंद्र ग्रहण के बारे में कुछ खास जानकारी।
Very good.